Hello and welcome you all to Lers crack it with Abhishek Gupta. तो गाइस वीडियो को पूरा देखिए, एंड तक वीडियो को देखिएगा, इसमें सब चीज़ें बताई गई हैं, बहुत अच्छे से आपको समझाया गया है, तो आप इसको पूरा अंत तक जरूर देखिएगा। जो भी आपको डाउट आता है, कोई इसमें अगर सजेशन है, फीडबैक है, तो उसको कमेंट सेक्शन में कमेंट करके जरूर बताइएगा। चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर दीजिएगा अगर आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है यूट्यूब पे। और टेलीग्राम का लिंक आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, तो टेलीग्राम को जरूर ज्वाइन करिए। free telegram channel है, उसको ज्वाइन करना बहुत ज़रूरी है। सारे अपडेट्स वहीं पे आते हैं, सब चीज़ें वहीं पे मिलती हैं, तो उसको ज्वाइन करना बहुत बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। कोई भी डाउट है, कोई भी फीडबैक है, तो उसको कमेंट सेक्शन में कमेंट करके जरूर बताइएगा।
Let's crack it का ये चैनल जो यूट्यूब पे है उसको जरूर से जरूर सब्सक्राइब कर लीजिए। यहाँ से सब्सक्राइब का बटन दबा दीजिएगा और यहाँ से सब्सक्रिप्शन के बाद ऑल का बटन भी दबा दीजिएगा, जिससे कि सभी नोटिफिकेशंस आपको रेगुलर बेसिस पे मिलते रहें। ये वाला जो टेलीग्राम चैनल है इसको ज़रूर से ज़रूर ज्वाइन कर लीजिए। ये टेलीग्राम चैनल आपको सर्च करने में मिल जाएगा। जैसे आप ये लिखेंगे let's crack it Abhishek Gupta बिना किसी स्पेस के, तो ये चैनल आ जाएगा और इस चैनल को आप ज्वाइन कर सकते हैं। Welcome you all to Let's Crack It with Abhishek Gupta. तो ये है seventh of October current affairs guys, बहुत इंपॉर्टेंट current affairs हैं, इनको आप कवर करते रहिएगा। वीडियो को अंत तक जरूर देखा करिए, जिससे कि आपको जितने के जितने current affairs हैं सबके सब आपके कवर हो जाए, सब चीज़ें आपको समझ में आ पाएँ। कोई भी आपको डाउट आता है, कोई भी आपका फीडबैक है, सजेशन है, उसको आप कमेंट सेक्शन में कमेंट जरूर करके बताइएगा। गाइस बताना चाहूँगा कि FRO Mains के लिए Test Series चल रही है, तो बहुत इंपॉर्टेंट Test Series चल रही है, आप इसको ज्वाइन कर सकते हैं। साथ साथ पटवारी लेखपाल एग्जाम के लिए Test Series शुरू हो चुकी है। आर ओ आर ओ सचिवालय का फुल प्रिपरेशन बैच चल रहा है, तो आप इसको ज्वाइन कर सकते हैं। अगर आपने इसको ज्वाइन कर लिया तो इससे Uttarakhand में आगामी जितनी परीक्षाएँ हैं आप सभी की तैयारी कर पाएंगे इसको ज्वाइन करने से। इन current affairs की पीडीएफ आप रेगुलर बेसिस पे ले सकते हैं और daily M C Q practice paid group भी आप ज्वाइन कर सकते हैं। इन सभी कोर्सेज को ज्वाइन करने के लिए आप seven double six five eight zero double four two one पर कॉल या मैसेज कर सकते हैं। चलिए स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले न्यूज़ आ रही है कि केदारनाथ टेम्पल को गोल्डन मेकओवर करने की बात की जा रही है कि केदारनाथ के मंदिर के अंदर वहाँ पे जो परत होगी सोने की परत चढ़ाई जाएगी। तो एक मुंबई बेस्ड बिजनेसमैन है, उनका कहना यह है कि वो केदारनाथ टेम्पल का जो सैंक्टम सेंक्टोरम है, सैंक्टम सेंक्टोरम वो होता है जो अंदर का गर्भगृह जिसको हम बोलते हैं किसी मंदिर में, उसको बोला जाता है English में सैंक्टम सेंक्टोरम। उसको कहा जा रहा है कि वो गोल्ड प्लेटेड हो जाएगा। करंटली जो सैंक्टम सेंक्टोरम है इन मंदिर का, वो चांदी से चढ़ा हुआ है, 230 किलो चांदी से वो चढ़ा हुआ है। The silver plating of the temple was done in 2017, silver plating 2017 में की गई थी। और केदारनाथ टेम्पल जो है एट्थ सेंचुरी का, 8वीं शताब्दी का मंदिर है, यानी करीब करीब 1200 से लेकर 1300 साल पुराना मंदिर है। नेक्स्ट आता है कॉन्सिक्वेंसेज ऑफ डिक्लाइनिंग फर्टिलिटी। अब देखिए फर्टिलिटी यानी कि आपका जो प्रजनन दर है, इंसानों में जो प्रजनन दर है, अगर वो कम होने लगे तो उसके क्या कॉन्सिक्वेंसेज होंगे, क्या परिणाम होंगे, उसको समझने की कोशिश करते हैं। ये सोसाइटी से रिलेटेड टॉपिक है कि जब भी हम सोसाइटी की बात करें, अब चाहे यहाँ पे हम इंडियन सोसाइटी की बात करें या वर्ल्ड ओवर पूरे विश्व में किसी भी समाज की बात करें, तो अगर समाज के ऊपर बात आती है तो वहाँ पे ये जी एस वन का टॉपिक बहुत इंपॉर्टेंट हो जाता है।
तो ग्लोबल पॉपुलेशन की अगर हम बात करें, नंबर्स की बात करें, तो नंबर्स तो उनके धीरे धीरे बढ़ते ही रहेंगे। ऐसा नहीं है कि पॉपुलेशन के नंबर्स में कमी आएगी अभी, लेकिन प्रजनन दर में कमी आ रही है, जो रेट है वो उसमें कमी आ रही है, लेकिन नंबर्स में भी कमी नहीं आएगी। तो global population in terms of numbers has been steadily increasing, तो नंबर्स तो बढ़ रहे हैं। कुछ रिपोर्ट्स का ये कहना है कि 2030 तक इंसानों की जनसंख्या पूरे विश्व में साढ़े आठ बिलियन हो जाएगी, यानी कि साढ़े आठ सौ करोड़ हो जाएगी। But average global fertility has been consistently declining over the past seventy years. लेकिन जो ग्लोबल फर्टिलिटी रेट है, यानी कि जो पूरे विश्व में अगर हम प्रजनन दर देखें तो वो पिछले सत्तर सालों में अपने सबसे निचले स्तर पर है या तब से लगातार घट रही है। Average number of children per women in the reproductive age group has declined by fifty percent. जो एवरेज नंबर ऑफ चिल्ड्रन थे, यानी कि पहले अगर मान लेते हैं वो चार बच्चे पैदा करते थे तो आज दो बच्चों पे आ गए हैं, या पहले किसी समाज में दो बच्चे करते थे तो आज एक बच्चे पे आ गए हैं, और पहले अगर एक करते थे तो अब वो कर ही नहीं रहे हैं। यानी क्या होगा इसका मतलब कि जो रिप्रोडक्टिव एज की विमेन है, यानी कि जो महिलाएँ रिप्रोडक्टिव एज में होती हैं, जिस टाइम पे वो बच्चा पैदा कर सकती हैं, वो उन्होंने जो बच्चे पैदा करने का जो रेट है उसको फिफ्टी परसेंट कम कर दिया है। From an average of five children per women in nineteen fifty one to two point four children in दो हज़ार बीस। यानी कि पहले उन्नीस सौ इक्यावन के आसपास की अगर हम देखें तो प्रति विमेन पाँच बच्चे पैदा हुआ करते थे, अब पर विमेन टू पॉइंट फोर चिल्ड्रन पैदा हो रहे हैं। तो पर विमेन टू पॉइंट फोर चिल्ड्रन का मतलब ये हो गया कि अगर बीस लोग हैं, यानी कि दस वाइफ्स हैं, दस उनके हस्बैंड्स हैं, तो बीस लोग मिलकर चौबीस बच्चे पैदा कर रहे हैं। कुछ इस तरह से आप देख सकते हैं, पूरे विश्व की बात करी जा रही है। दो हज़ार बीस में अगर हम वर्ल्ड पॉपुलेशन प्रॉस्पेक्ट्स दो हज़ार बाईस देखें, जो यूनाइटेड नेशंस पॉपुलेशन को एस्टिमेट करता है, प्रोजेक्शंस जो है करता है, जो कि एक, अ, किसने प्रिपेयर किया इसको, पॉपुलेशन डिवीजन ने प्रिपेयर किया, United, uh, Department of Economic and Social Affairs United Nation के सेक्रेटेरिएट ने, ये सब डेटा उसके अकॉर्डिंग है। The newly released world population prospectus notes that the global fertility rate fell from three nineteen ninety to two point three in twenty twenty one. तो अब ये कहना है कि अभी जो लेटेस्ट रिपोर्ट है उसका कहना ये है कि जो वर्ल्ड पॉपुलेशन प्रोस्पेक्टस है उसमें ग्लोबल फर्टिलिटी रेट जो थ्री हुआ करता था, तीन हुआ करता था उन्नीस सौ नब्बे में, वो घटकर दो पॉइंट तीन रह गया है दो हज़ार इक्कीस में। और दो टू पॉइंट वन को विश्व स्तर पर रिप्लेसमेंट लेवल माना जाता है, यानी कि अगर बीस लोग, बीस लोग का मतलब हुआ कि दस महिलाएं और दस उनके हस्बैंड्स, यानी कि दस उनके पुरुष, तो बीस लोग मिलकर अगर इक्कीस बच्चे पैदा कर देते हैं तो माना जाएगा कि वो अपनी आप को, अपनी पॉपुलेशन को पूरा का पूरा रिप्लेस कर देंगे। Sub Saharan African countries are expected to contribute more than half the population growth after twenty fifty. अब ये कहा जा रहा है कि दो हज़ार पचास के बाद से इक्कीस सौ तक सभी यूनि-, सभी कॉन्टिनेंट्स में, सभी महाद्वीपों में अफ्रीका को छोड़कर एक तरह से स्टेबिलिटी आ जाएगी। और जो पहले पॉपुलेशन, जैसे इस टाइम पे एशिया में सबसे ज़्यादा पॉपुलेशन बढ़ रही है, इंडिया की, चाइना की, अब वो जो, अ, खिताब है पॉपुलेशन बढ़ाने का वो अफ्रीका के पास चला जाएगा। तो अफ्रीका जो है वो अब पॉपुलेशन बढ़ाएगा और सब सहारन अफ्रीका जो है उसमें पॉपुलेशन जो है काफ़ी ज़्यादा बढ़ेगी। या सबसे ज़्यादा अगर हम कहें कि आने वाले समय में पॉपुलेशन कहाँ होगी या नगरीकरण कहाँ पे होगा, तो वो अफ्रीका का नाम कहा जाता है। Most advanced economies have their fertility rate below the replacement level of 2.1। तो जो रिप्लेसमेंट लेवल है, यानी कि आप खुद की ही जनसंख्या को रिप्लेस करने वाली जो दर होती है उसको हम 2.1 बोलते हैं या रिप्लेसमेंट लेवल बोलते हैं, जिसकी वैल्यू 2.1 है। और कई सारी जो एडवांस्ड इकोनॉमीज़ हैं, कई सारी डेवलप्ड कंट्रीज़ हैं, वो ऑलरेडी इस पर पहुँच चुके हैं। With South Korea reporting the lowest at 1.05 children per women. South Korea में रिप्लेसमेंट लेवल से बहुत नीचे चला गया है प्रजनन दर, और फर्टिलिटी रेट वहाँ पे 1.05 चिल्ड्रन पर वुमेन हो गया। इसका मतलब ये है कि जितनी जैसे जैसे इकोनॉमीज डेवलप्ड होती जा रही हैं, वहाँ पे लोगों की बच्चे पैदा करने की जो या बच्चे रखने की जो इच्छा होती है वो ख़त्म होती जा रही है और वो उनको नहीं रखना चाह रहे। The Indian setting is no different with its fertility rate falling below the replacement level for the first time. तो 2021 में जो एन एफ एच एस 5 की रिपोर्ट आई है उसमें पहली बार ये आया है कि भारत का रिप्लेसमेंट लेवल टू पॉइंट, भारत का फर्टिलिटी रेट 2.1 से भी कम हो गया है। ऑन एन एवरेज अगर हम भारत का फर्टिलिटी रेट देखें तो वो 2 पे आ गया है। वो अलग बात है, कुछ राज्य ऐसे हैं जिनमें बहुत कम है, कुछ राज्य ऐसे हैं जो अभी भी 3 या 3.5 पे घूम रहे हैं भारत के। At the time of independence Bharat का फर्टिलिटी रेट 6 हुआ करता था, यानी कि प्रति विमेन 6 बच्चे पैदा हुआ करते थे। And it had taken 25 years to reach 5, लेकिन 25 साल लगे हमको 6 से उसको कम करवा के 5 पे लाने में। With the government launching the first ever family planning programme in the world in 1952। पूरी दुनिया में भारत ने 1952 में एक फैमिली प्लानिंग प्रोग्राम लॉन्च किया जो पूरे विश्व में एक यूनिक चीज़ थी जो भारत में की गई थी। इंडिया का फर्टिलिटी फर्दर डिक्लाइन हुआ चार उन्नीस सौ नाइनटीन नाइन्टीज़ में, जब केरला पहला स्टेट बन गया जिसका फर्टिलिटी रेट रिप्लेसमेंट लेवल से नीचे पहुंच गया। यानी कि केरला में नाइनटीन नाइन्टीज़ में ही जो फर्टिलिटी रेट था वो नाइनटीन नाइन्टीज़ में ही फर्टिलिटी रेट रिप्लेसमेंट लेवल से यानी 2.1 से नीचे आ गया था। As reported by the N F H S 2021, only 5 states have a fertility rate above the replacement level. तो 5 राज्य ऐसे हैं जिनका अभी भी जो फर्टिलिटी रेट है वो 2.1 से ऊपर है, यानी कि रिप्लेसमेंट लेवल से ऊपर है। तो वो राज्य कौन-कौन से हैं? वो है बिहार, तो बिहार में 3 है, मेघालय का 2.9 है, यूपी का 2.4, झारखंड का 2.3 और मणिपुर का 2.2। The steady dip in fertility rates has been explained as an effect of increased use of contraception. अब ये क्यों हुआ है, फर्टिलिटी रेट्स क्यों कम हो रहे हैं? एक तो कॉन्ट्रासेप्शन का इस्तेमाल ज़्यादा होने लगा है, फिर यानी कि निरोध का इस्तेमाल ज़्यादा होने लगा है, more years of average schooling, बच्चे ज़्यादा टाइम स्कूल पढ़ रहे हैं, यानी कि अगर लड़कियाँ, यानी कि लड़कियाँ हों चाहे लड़के हों, अगर वो स्कूल ज़्यादा पढ़ेंगे, अगर उनकी पढ़ाई ज़्यादा होगी तो उनको अच्छा और बुरा समझ में आएगा, कॉन्सिक्वेंसेस समझ में आएंगे।
परिणाम उनको पता होंगे कि अगर वो पाँच बच्चे या छः बच्चे करेंगे तो उनको पालेंगे कैसे। आज के टाइम पे जो आज की महंगाई है या आज के टाइम पे जो हम क्वालिटी एजुकेशन या क्वालिटी फैसिलिटीज़ देना चाहते हैं बच्चों को, तो वो आप कैसे दे पाओगे अगर आपके पास बच्चे ज़्यादा होंगे। Better health care and an increase in the mean marriage age of women, क्योंकि जो मैरिज एज है, पहले लड़कियों की शादी उन्नीस से बीस साल में हो जाया करती थी नॉर्मली, और आज वो एज जाके नॉर्मली twenty five twenty six years की हो गई है कि एवरेज आप पहले पढ़ते हैं, पढ़ने के बाद आप सर्विस करते हैं, उसके बाद आप शादी करते हैं, तो पच्चीस छब्बीस की जो एज है वो नॉर्मल होती जा रही है आज के टाइम पे। लड़कों की एज बढ़कर अट्ठाईस उनतीस साल हो गई है कि ट्वेंटी एट या ट्वेंटी नाइन में उनकी मैरिजेस हो रही हैं और लड़कियों की ट्वेंटी फाइव ट्वेंटी सिक्स में हो रही है। नेक्स्ट आता है जी एस टू से न्यूज़ आई है इंटरनेशनल रिलेशन से। एस सी ओ मीटिंग की बात की जा रही है कि जो शंघाई कोऑपरेशन ऑर्गेनाइजेशन की जो मीटिंग थी, मोदी और शरीफ यानी कि नरेंद्र मोदी जो भारत के प्रधानमंत्री हैं और शहबाज शरीफ जो पाकिस्तान के प्राइम मिनिस्टर हैं, वो ट्रांजिट ट्रेड एक्सेस, क्योंकि उन्होंने ट्रांजिट नहीं दिया हमको ट्रेड के एक्सेस के लिए। भारत ये कह रहा था कि आप पाकिस्तान की टेरिटरी को यूज़ करने दो हमें और पाकिस्तान से हमें जाने दो हमारे ट्रक्स को, जिससे कि हम अफ़गानिस्तान में कुछ सामान पहुंचा सकें, लेकिन पाकिस्तान ने उस पर कोई भी तवज्जो नहीं दी। तो better regional connectivity is only possible if members grant each other full transit rights, prime minister Narendra Modi ने ये कहा। उन्होंने ये कहा कि जब तक हमारे जो मेंबर्स हैं वो एक देश को दूसरे देश को फुल ट्रांजिट परमिशन नहीं देंगे कि आप अपने ट्रक्स लेके यहाँ से जा सकते हैं, सामान यहाँ से जा सकता है, जब तक ऐसा नहीं कहा जाएगा तब तक जो समन्वय है, कोऑर्डिनेशन है, वो नहीं हो पाएगा। Referring to the refusal by Pakistan to give India transit trade access by land to Afghanistan and Central Asia, क्योंकि पाकिस्तान ने मना कर दिया भारत को कि वो पाकिस्तान को यूज़ नहीं कर सकता, पाकिस्तान की टेरिटरी को यूज़ नहीं कर सकता सामान को अफगानिस्तान पहुँचाने के लिए या सेंट्रल एशिया के जो देश हैं वहाँ पे पहुँचाने के लिए। New Delhi assumes the chair of the S C O and hosts the summit in mid twenty twenty three. ये इंपॉर्टेंट चीज़ है कि न्यू दिल्ली ने यानी कि भारत ने एस सी ओ की चेयरमैनशिप ले ली है और अब वो मिड दो हज़ार तेईस के आसपास पे सबमिट भी होल्ड करेगा, यानी दो हज़ार तेईस बहुत इंपॉर्टेंट साल है आने के लिए भारत के लिए। इंडिया ने ईरान में चाबहार पोर्ट डेवलप किया है सिर्फ इसी वजह से जिससे कि पाकिस्तान को रीराउट किया जा सके, पाकिस्तान को हम हटा सके और पाकिस्तान की जगह हम चाबहार पोर्ट से जा सके। लेकिन चाबहार पोर्ट में, चाबहार पोर्ट से सिर्फ सत्तर से अस्सी किलोमीटर दूर ही ग्वादर पोर्ट को भी इस्टेब्लिश कर दिया गया है चाइना की मदद से पाकिस्तान के अंदर। At present, delays by Pakistan have meant that even India's plan to send 50,000 ton of wheat to Afghanistan by the land route has not been completed over several months. तो भारत चाहता था कि वो पचास हज़ार टन गेहूं भेज सके अफगानिस्तान में, लेकिन पाकिस्तान के बार बार डिले करने पे, बार बार मना करने की वजह से ये चीज़ें पूरी नहीं हो पाई। As permissions for the last tranche of ten thousand tons to be transported have not been granted. और लास्ट में दस हज़ार टन की बात भी की गई थी कि उसको हमें भेजना है, तो उसको भी भेजा नहीं गया।
The SCO summit declaration ended with the expansion of the group of eight countries. SCO summit जो भी ख़त्म हुआ है समरकंद उज्बेकिस्तान में, तो वहाँ पर ये एक्सपेंशन हुआ है कि पहले आठ देश हुआ करते थे, अब उसमें ईरान को भी फुल मेंबर जोड़ लिया गया है। अब वहाँ पे एससीओ में नौ मेंबर्स हो गए हैं। जो उसके प्रेसिडेंट हैं ईरान के इब्राहिम रईसी, उन्होंने एमओयू साइन कर लिया है कि वो मेंबरशिप को ज्वाइन कर लेंगे। अब among other members hopefuls are Belarus. अब देखिए और कौन देश ऐसे हैं जो मेंबर्स का बनना चाहते हैं एससीओ का, वो बनना चाहते हैं बेलारूस। जो बेलारूस है लगभग लगभग वो आप मान सकते हैं रशिया का ही भाई है, क्योंकि बेलारूस ने, बेलारूस के राष्ट्रपति ने यहाँ तक भी कह दिया था लुकाशेंको ने कि वो चाहते थे कि बेलारूस रशिया में मर्ज हो जाए, indicating that the grouping in future would have a larger number of countries facing western sanctions. The group also adopted more than 40 documents, including an agreement on cooperation and good neighborliness. SCO member countries जो हैं वो दुनिया की 30 परसेंट जी डी पी को कंट्रीब्यूट करते हैं और 40 परसेंट दुनिया की पॉपुलेशन को कंट्रीब्यूट करते हैं। ये सभी जो लोग हैं ये कहाँ रहते हैं? ये एससीओ में रहते हैं, क्योंकि चाइना और इंडिया यहाँ पे मेजरली देश हैं, इस वजह से पॉपुलेशन का रेशियो इतना ज़्यादा हो जाता है और जीडीपी का रेशियो भी बहुत ज़्यादा हो जाता है। क्योंकि रशिया की अगर बात करें, रशिया की जीडीपी हो सकती है कि जीडीपी कंट्रीब्यूशन हो सकता है उसका, लेकिन बाकी जितने भी देश हैं सब में पॉपुलेशन भी बहुत कम है और सबकी इकोनॉमी भी बहुत ज़्यादा फ्रेजाइल है, बहुत ज़्यादा कमज़ोर है। मेजरली यहाँ पे जो इकोनॉमीज़ हैं वो तीन ही मान सकते हैं आप, वो भारत है, चाइना है और रशिया है। नेक्स्ट आता है, चाइना ने ब्लॉक कर दिया है listing of Lashkar commander Sajid Mir at UNSC. तो यूएनएससी की जो वन टू सिक्स सेवन वाली जो सैंक्शंस कमेटी थी उसमें साजिद मीर का नाम डालना चाह रहे थे, लेकिन चाइना ने वीटो का इस्तेमाल करके उसको मना कर दिया। तो ऐसा लग रहा है कि जिस तरह से पाकिस्तान अभी तक एक टेररिस्ट स्टेट हुआ करता था, लगता है कि चाइना भी अब कुछ कुछ उसी कैटेगरी में जा रहा है, क्योंकि अगर कोई टेररिस्ट को टेररिस्ट कहने से रोक रहा है तो उसका मतलब यही समझा जा सकता है कि वो सामने वाला भी फिर उसी प्रवृत्ति का पर्सन है, यानी कि चाइना भी कुछ उसी नेचर का होने जा रहा है। यानी चाइना भी कुछ समय में अगर यही हाल रहा तो वो भी एक टेररिस्ट कंट्री हो सकता है, या वहाँ पे टेररिज्म जो है जिस तरह से वो पाकिस्तान में पलता फूलता है, इसी प्रकार से वो चाइना में भी पलने फूलने लगेगा। तो लश्कर तैयबा का जो कमांडर है साजिद मीर, उसके बारे में पढ़ते हैं। तो Mir is one of the India's most wanted terrorist, बहुत ही मोस्ट वांटेड टेररिस्ट में से है, और पाँच मिलियन डॉलर की उसकी सिर पर बाउंटी है, placed on its head by the US for his role in the twenty six eleven. तो भारत में दो हज़ार आठ के जो छब्बीस ग्यारह मुंबई टेरर अटैक्स हुए थे उसमें साजिद मीर का नाम सबसे ऊपर आता है। मीर ने रिक्रूट किया है और ट्रेन करता है वो अटैकर्स को, जैसे कि अजमल कसाब को उसने ही ट्रेन किया था, and directed the killings. He is wanted for the attack on a Danish newspaper. तो डेनमार्क के न्यूज़पेपर पे भी उस पर अटैक करने का आरोप लगा हुआ है। He was involve in attacks on Australian military installation. तो ऑस्ट्रेलिया के जो मिलिट्री इंस्टॉलेशंस हैं उन पर अटैक करने के लिए भी उसका नाम है। और he is wanted in the Virginia paintball jihad case that involve training Lashkar Taiba operatives at a paintball facility in the US. कि यूएस में भी ट्रेनिंग मिलने लगी है टेररिस्ट को, देखिए क्या हाल हो चुका है। तो ये सब चीज़ों के आरोप इस पर्सन पे लग चुके हैं जिसको चाइना ने 1267 कमेटी में डालने से मना कर दिया है। तो for the third time in three months China ने जॉइंट इंडिया यूएस का जो अटेम्प्ट था कि जिससे कि पाकिस्तान बेस्ड टेररिस्ट को यूएन सिक्योरिटी काउंसिल की 1267 लिस्ट में डाला जाना चाहिए, तो वहाँ पर इसने मना कर दिया है। तो यहाँ से एक बात और समझ में आती है कि अब यूनाइटेड नेशंस के अंदर रिफॉर्म्स लाने की सही में ज़रूरत है, क्योंकि हमें ये दिखता है कि अगर कोई देश वीटो लगा देता है तो चार देश चाहे एक पक्ष में हो और एक परमानेंट मेंबर जैसे कि चाइना अगर वो दूसरी तरफ हो तो वो प्रपोजल ड्रॉप हो जाएगा, यानी कि जो चार देश हैं उनके वीटो की कोई पावर नहीं है या उनकी कोई पावर ही नहीं है। तो यहाँ पे मेरा ये कहना है, यहाँ पे ये हो सकता है कि हम या तो वीटो की पावर जो है उसको एक्सपेंड कर दें या वीटो की पावर को मेजॉरिटी पे रख दें कि एक पर्सन के वीटो लगाने से कुछ नहीं होगा, कि पांच लोग हैं, अगर पांच लोग ही मान लेते हैं, हम माने के मान के चलें कि इंडिया को मेंबरशिप नहीं मिलती यूएनएससी के परमानेंट मेंबर्स की, और पांच ही लोग अगर काम कर रहे हैं तो पांच देश ये इस तरह से काम करें, यहाँ पे जो भी फैसला हो वो मेजॉरिटी से हो, कि जो मेजॉरिटी होगी वहाँ से फैसला होगा। कि अगर मान लेते हैं यहाँ पे अगर साजिद मीर की बात करें, अगर इसको टेररिस्ट डिक्लेयर करना था तो यहाँ पे अगर थ्री टू या फोर वन के हिसाब से भी वोट डलता तो जो लोगों ने ज़्यादा लोगों ने वोट दिया तो वो लोग क्या होते, उनकी बात रखी जाती है। जैसे कि कोर्ट्स में होता है, जैसे कि भारत के सुप्रीम कोर्ट में होता है कि वहाँ पर जो भी फैसला सुनाया जाता है वो मेजॉरिटी से आता है कि मान लेते हैं थ्री टू पाँच लोगों की बेंच है तो उन्होंने तीन दो के हिसाब से फैसला दिया, तो जो तीन लोगों ने फैसला दिया वो फैसला माना जाएगा। तो कुछ इसी तरह से यूनाइटेड नेशंस के अंदर भी रिफॉर्म्स लाने की बहुत ज़्यादा ज़रूरत है, वरना कुछ टाइम बाद यूनाइटेड नेशंस एक ऐसी बॉडी रह जाएगी जो बॉडी अपने आप में एग्जिस्टेंस तो करती होगी लेकिन उसको कोई पूछेगा नहीं कि उसकी कोई वैल्यू नहीं होगी। कुछ समय की बात है, यूनाइटेड नेशंस फिर डिवैल्यूड हो जाएगा अपने आप में। नेक्स्ट जी एस थ्री से न्यूज़ आ रही है, क्लाइमेट एक्शन की बात की जा रही है कि climate action that runs on cooperative federalism, यानी कि कोऑपरेटिव फेडरलिज्म की बात की जा रही है कि हम मिलजुल कर काम करें, कोऑपरेट करें, राज्य जो हैं वो केंद्र से कोऑपरेट करें, देश जो हैं दूसरे देश से कोऑपरेट करें। जब तक कोऑपरेट नहीं होगा तब तक, कोऑपरेटिव फेडरलिज्म जब तक नहीं होगा तब तक क्लाइमेट पे हम प्रहार नहीं कर सकते, या क्लाइमेट एक्शन के लिए कि क्लाइमेट को ख़राब करने वाली जो चीज़ें हो रही हैं हम उन चीज़ों पे प्रहार नहीं कर सकते। तो यानी कि जी एस थ्री से न्यूज़ आ रही है, इन्वायरमेंट इकोलॉजी की न्यूज़ है तो उसको समझते हैं। India's procurement of five four five zero electric buses and subsequent increase in ambition to have fifty thousand e buses on the country's roads by twenty thirty represent the immense potential for progress. अब देखिए भारत जो है चौवन सौ पचास इलेक्ट्रिक बसेज ले रहा है और दो हज़ार तीस तक पचास हज़ार इलेक्ट्रिक बसेज सड़कों पे चलाने का उम्मीद है भारत के अंदर।
तो ये कैसे हो पाएगा? ये ऐसा गोल है जो स्टेट गवर्नमेंट यानी राज्य सरकारें और भारत की केंद्र सरकार जब समन्वय करेगी, कोऑर्डिनेट करेगी, तभी पॉसिबल है। If this sector is further developed it can reduce air pollution in cities. और ये भी कहा जा रहा है कि अगर ये सेक्टर धीरे धीरे और डेवलप होता चला गया तो इसकी वजह से शहरों में जो एयर पॉल्यूशन है वो बहुत हद तक कम हो जाएगा और साथ साथ तेल की जो खपत है जिस पे भारत डिपेंडेंट है दूसरे देशों पे, जिसकी वजह से उसमें भी बहुत ज़्यादा कमी आएगी। Improve the balance sheet of state transport companies and spur domestic manufacturing and job creation. There are around one lakh forty thousand registered public buses on India's road. तो एक लाख चालीस हज़ार बसेज रजिस्टर्ड है, इससे बसेस तो इससे ज़्यादा चल रही हैं सड़कों पे, लेकिन रजिस्टर्ड बसें इतनी ही हैं, with large number of them having sputtering engines that spew planet warming fumes into the atmosphere. यानी कहने का मतलब ये है कि उन बसों की हालत इतनी अच्छी नहीं है, ख़राब हो चुकी हैं, उनमें से धुआं बहुत ज़्यादा निकलता है और वो प्रकृति को नुकसान पहुंचा रहा है। At least forty thousand of these buses are at the end of the life span. चालीस हज़ार बसें तो ऐसी हैं कि जो अपनी लाइफ स्पान के बिल्कुल ख़त्म पे हैं, बिल्कुल एंड पे खड़ी हैं और उनको अब डीकमीशन करने की बात कही जा रही है। However, most buses are owned and operated by state transport undertakings which are in poor financial health. ये गलत बात है कि स्टेट ट्रांसपोर्ट अंडरटेकिंग्स के पास ही बसेस होनी चाहिए जिससे कि बसेस का फेयर, बसेस की क्वालिटी मेंटेन रह सके। अगर ये चीज़ प्राइवेट हाथों में जाएगी तो प्राइवेट हाथ में आने से अगर आप प्राइवेट ट्रांसपोर्टेशन ट्रांसपोर्टर्स को देखोगे तो उनकी सर्विसेज एक तो इतनी अच्छी नहीं होती और लालच के चक्कर में ना तो वो अपनी बसेस की इतनी अच्छी मेंटेनेंस रखते, तो ना तो अपनी बसेस की मेंटेनेंस रखते और एक जगह से दूसरी जगह पहुंचने के लिए, तेज़ी से पहुंचने के लिए जिससे उनका नंबर लग सके, उनको सवारी मिल सके, उनको पैसेंजर्स मिल सकें, उसके लिए वो स्पीड का जो है उसका भी ध्यान नहीं रखते हैं, यानी कि स्पीड का भी ब्रीच करते हैं। तो और उनकी बसेस जो हैं, उनकी बसेस में कैसे होती हैं, वो बसेस सिंपली फिटिंग होती है कि ऐसा नहीं है कि कंपनी से निकल के आ रही हैं, उनको लोकली बना लिया जाता है। तो ऐसी बसेस होती हैं जो प्राइवेट बसेस चलती हैं। तो यहाँ पे ये कहना है कि बसेस की जो हेल्थ है और बसेस में क्वालिटी जो मिलेगी आपको, वो मिलेगी अगर गवर्नमेंट के पास ये सेक्टर रहेगा। गवर्नमेंट के पास ये सेक्टर रहना बहुत ज़रूरी है। अगर हम देखें तो राजस्थान यानी कि R S R T C को आप देख सकते हैं, Rajasthan state road transport corporation को देख सकते हैं कि इंडिया में बहुत अच्छा एक रोड ट्रांसपोर्टेशन सिस्टम जो बनाया है वो राजस्थान ने बनाया है। चाहे वो एसी बसेस की बात करें, सिंपल बसेस की बात करें, नॉन एसी बसेस की बात करें, सभी तरह की बसेस को बहुत अच्छे से चला पा रही है R S R T C. With a few exceptions, जैसे कि बेस्ट की बात की जा रही है, ब्रह्म जो Brihan Mumbai electric supply transport undertaking है, बीएमसी की। When state transport undertakings go to the market to buy buses, they face problems of fragmented demand and high prices. State government control issues, अब स्टेट गवर्नमेंट जो है जैसे कि ट्रांजिट को वो कंट्रोल करता है एक जगह से दूसरी जगह जाने के लिए, शहरी गवर्नेंस के लिए है, पोल्यूशन कंट्रोल है, ये सब चीज़ें स्टेट गवर्नमेंट के सब्जेक्ट्स हैं। ग्रैंड चैलेंज वन एक टेंडर था जिसमें पाँच हज़ार चार सौ पचास बसेस दी गई थी पाँच भारतीय शहरों में चलाने के लिए, कलकत्ता, दिल्ली, बेंगलोर, हैदराबाद और सूरत। इन पाँच शहरों में ग्रैंड चैलेंज वन के नाम से पाँच हज़ार चार सौ पचास बसेस का टेंडर दिया गया है कि भाई आप इन बसेस को लाइए और भारतीय सड़कों पर चलाइए। नेक्स्ट आता है कि असम के राज्य, असम का जो डिस्ट्रिक्ट है, असम के जो ज़िले हैं वो क्लाइमेट चेंज की वजह से रिस्क पे हैं। तो पंद्रह भारत के पच्चीस डिस्ट्रिक्ट में से जो मोस्ट वल्नरेबल हैं, सबसे ज़्यादा खतरे में है क्लाइमेट चेंज के, पच्चीस में से जो पंद्रह हैं वो असम के हैं। ऑफ these पंद्रह डिस्ट्रिक्ट करीमगंज जो है सबसे ज़्यादा वल्नरेबल है देश के अंदर, और दूसरे जो डिस्ट्रिक्ट हैं वो हैं छाचर हिल्स का और हेलाकांदी का। नेक्स्ट आता है इंडियन एयरफोर्स ने ए एन थर्टी टू जो उनका एंटोनोव थर्टी टू जो प्लेन है उसको ब्लेंडेड बायोडीजल पे उड़ाया है दो सौ घंटों के लिए। तो Indian air force is looking to fly an A N thirty two transport aircraft modified to operate on ten percent blended biodiesel for two hundred flight hours in the next six months. तो अगले छः महीनों में दो सौ घंटे उसको उड़ाने की बात की जा रही है। नेक्स्ट आता है illegal trade of marine species. Environment ecology की न्यूज़ है कि मरीन स्पीशीज़ का, यानी कि जो ऐसे जीव जंतुओं का जो समुद्र में होते हैं, उनका इलीगल ट्रेड बहुत तेज़ी से बढ़ रहा है। एक एनालिसिस करें अगर हम इलीगल ट्रेड की मरीन स्पीशीज़ के भारत में दो हज़ार पंद्रह से लेकर दो हज़ार इक्कीस के बीच में, तो जो सी ककम्बर्स हैं, सी ककम्बर्स एक समुद्री खीरा इसको हिंदी में बोलते हैं, तो जो सी ककम्बर्स हैं ये एनिमल्स होते हैं जो समुद्र से मिलते हैं, तो उनको बहुत ज़्यादा सीज़ किया गया है लोगों से, क्योंकि लोग जो है उसका बहुत ज़्यादा इलीगल ट्रेड कर रहे थे। तमिलनाडु में हाईएस्ट एनफोर्समेंट एक्शन हुआ है, जहाँ पे एक सौ छब्बीस सीजर इंसिडेंट्स हुए हैं, जहाँ पे बहुत ज़्यादा मात्रा में जानवरों को सीज़ किया गया है। Data collected for seven groups of marine wild life species were analysed within the report, जिसमें सी कुकुम्बर मिले हैं, कोरल है, ठीक है, सी हॉर्स है, पाइप फिश है, शार्क है, रे है, sea shell, sea fan, sea turtle, यानी कई सारे जानवर जो हैं, जो समुद्र के जानवर हैं, समुद्री जीव हैं, उनको पकड़ा गया है लोगों के द्वारा इलीगली ट्रेड करने के लिए, या तो उनके मीट के लिए, या उनको सजाने के लिए, या आप ये भी कह सकते हैं कि उनको पालने के लिए भी, क्योंकि कुछ लोगों को ऐसी जो एग्जॉटिक स्पीशीज़ है उनको घर में रखना भी अच्छा लगता है, तो इन सब के लिए। While the most incidents of seizure were of sea cucumber, सबसे ज़्यादा सी कुकुम्बर पकड़े जा रहे हैं, सी फैन उसके बाद आते हैं, फिर sea horse, pipe fish, sea shell के अट्ठारह इंसिडेंट्स हैं, शार्क जो मछली है, रे जो मछली उनके पंद्रह हैं, सी कोरल बारह है और सी टर्टल के फाइव हैं। स्टेट वाइज सीजर की बात करें तो तमिलनाडु में सबसे ज़्यादा एक सौ छब्बीस सीजर हुए हैं, एक सौ छब्बीस बार सीज की गई है पुलिस के द्वारा। उसके बाद महाराष्ट्र में तेरह इंसिडेंट्स हुए हैं, लक्षद्वीप में बारह और कर्नाटका में आठ हुए हैं।
Fishing gear makes up most of the large plastic debris in the North Pacific garbage patch. अब देखिए ये इंपॉर्टेंट चीज़ है, इसको समझ लीजिए, एक फैक्ट है ये कि जो फिशिंग गियर है यानी कि मछली पकड़ने के जो साधन हैं, जैसे कि जाल होता है और भी चीज़ जो चीज़ें हैं, जो नॉर्थ पैसिफिक गार्बेज पैच अगर आप देखेंगे तो नॉर्थ पैसिफिक ओशन के बीच में एक गायर बना हुआ है और वहाँ पे क्या होता है कि वहाँ पे पानी बिल्कुल शांत है, पानी वहाँ पे रुका हुआ है। तो क्या होता है कि जितना भी समुद्र के अंदर कूड़ा कचरा जा रहा है तो वो बहुत ज़्यादा इस नॉर्थ पैसिफिक के, नॉर्थ पैसिफिक में, उत्तरी प्रशांत महासागर में एक गार्बेज पैच बना हुआ है कि वहीं पे सारा जो प्लास्टिक वेस्ट है वो इकट्ठा होता जा रहा है। तो ये बहुत बड़ा एरिया है नॉर्थ पैसिफिक गार्बेज पैच, एक ऐसा एरिया है ओशन का जहाँ पे करंट्स कन्वर्ज होती हैं और अस्सी हज़ार टन प्लास्टिक जो है वहाँ पे इकट्ठा हो चुका है, जो कि समुद्र को ख़त्म करते जा रहा है। तो ये आपको इंपॉर्टेंट बात है, आपको पता होना चाहिए कि नॉर्थ पैसिफिक गार्बेज पैच कहाँ पे है। नेक्स्ट आता है कि क्लाइमेट चेंज किस तरह से भारतीय मानसून को चेंज कर रहा है, वो हम समझते हैं। जिस तरह से हमने सितंबर में, OCTOBER के महीने में बारिश देखी है, ये अनप्रेसिडेंटेड है, पहले ऐसे नहीं होता था। भारत के अंदर सितंबर OCTOBER में इतनी बारिश नहीं होती थी, क्योंकि सितंबर, पंद्रह सितंबर तक तो ये माना जाता था कि मानसून पूरा का पूरा चला जाएगा, यानी कि रिट्रीटिंग ऑफ मानसून होता था कि मानसून वापस चला जाएगा। लेकिन अगर सितंबर के महीने में और यहाँ तक कि OCTOBER के महीने में भी इतनी ज़्यादा बारिश हो रही है, तो इसका मतलब ये है कि क्लाइमेट चेंज ने भारतीय मानसून पे कुछ ना कुछ असर तो डाला है। तो समझते हैं इसको। तो कह रहा है कि it is complex to understand the rainfall variability, कि बारिश में जो वेरिएबिलिटी आ रही है, कि बारिश कभी ज़्यादा हो रही है, कभी बारिश कम हो रही है, and how monsoon patterns have been behaving of late, particularly this year. Second आता है कि अलार्मिंग इंक्रीज, जैसे कि बहुत ज़्यादा बाढ़ आ रही है, सूखा पड़ रहा है, अगर कहीं पे बारिश हो रही है तो वहाँ पे इतनी बारिश हो रही है कि बाढ़ आ गई है, और कहीं पे बिल्कुल भी बारिश नहीं हो रही तो वहाँ पे सूखा पड़ रहा है। Provides direct evidence of how global warming has been impacting the Indian monsoon, कि किस तरह से ग्लोबल वार्मिंग जो है, वैश्विक महा जो गर्मी चल रही है, ग्लोबल वार्मिंग है। Madhya Pradesh, Gujarat, Rajasthan and parts of Maharashtra have recorded excess rainfall this year. तो ये सभी जो राज्य हैं, चाहे वो एमपी हो, गुजरात हो, राजस्थान हो, और महाराष्ट्र के कुछ हिस्सों में बारिश बहुत ज़्यादा हुई है। जबकि इसके अगर हम देखें वेस्ट बंगाल, इसके उलट में देखें झारखंड में, बिहार में, वहाँ पे नॉर्मल रेन्स भी नहीं हुई है। Back to back active monsoon system in the Bay of Bengal, तो बैक टू बैक बार बार एक एक्टिव मानसून सिस्टम आ रहा था, जिसकी वजह से खूब बारिश हो रही थी बे ऑफ बंगाल की वजह से। In July led to excess rainfall to the tune of eight percent, आठ परसेंट एक्सेस बारिश हुई है। एक्चुअल रेनफॉल जो रिकॉर्ड की गई है वो फोर सेवेंटी टू पॉइंट एट है, जबकि नॉर्मली में four thirty seven point two millimetre हुआ करती थी। अगस्त ने भी बैक टू बैक डिप्रेशन देखे हैं बे ऑफ बंगाल में, जिसकी वजह से सेंट्रल इंडिया की बात अगर हम करें और while summer monsoon rainfall each year is unique, there has been a large regional and temporal variability in rainfall this year. There is evidence. अब ये कहा जा रहा है कि इन सब चीज़ों को देखते हुए हम यही समझ सकते हैं, समझदार व्यक्ति यही समझ सकता है कि ग्लोबल वार्मिंग पे का क्लाइमेट चेंज पे असर ज़रूर हुआ है। There is evidence that global warming increases the fluctuations in the monsoon, कि ग्लोबल वार्मिंग की वजह से फ्लक्चुएशंस यानी कि जो निरंतरता आई है, अगर हम कहें कि चेंजेस जो आ रहे हैं, फ्लक्चुएशंस जो हो रही है मानसून में, resulting in both long dry periods and short spells of heavy rains. तो ऐसा हो रहा है कि कुछ छोटा सा स्पेल ऐसा होता है जिस टाइम पे बहुत तेज़ बारिश होती है और फिर लंबे समय के लिए सूखा पड़ जाता है, बारिश नहीं होती है, ड्राई स्पेल होता है, फिर छोटे समय में बारिश होती है, फिर लंबे समय के लिए ड्राई स्पेल होता है। तो कुछ इस तरह से स्थिति बन रही है। नेक्स्ट आता है using spooky action at a distance to link atomic clocks. तो एटॉमिक क्लॉक्स के ऊपर साइंस एंड टेक से न्यूज़ है, बेसिकली टेक्नोलॉजी से न्यूज़ है, न्यूक्लियर रिसर्च से। हाई प्रिसीजन एटॉमिक क्लॉक्स और quantum entanglement to achieve two atomic clocks that are entangled, कि दो एटॉमिक क्लॉक्स हैं जो आपस में एक दूसरे के साथ मिली हुई हैं, एंटेंगल्ड हैं, उलझी हुई हैं, उनको समझने की कोशिश कर रहे हैं। This means the inherent uncertainty in measuring their frequencies simultaneously is highly reduced. तो इनकी जो पहले अनसर्टेनिटी हुआ करती थी, यानी कि उनमें ऐसा हुआ करता था कि एक अनिश्चितता थी कि उनको एक साथ आप नहीं समझ सकते थे, तो अब वो कुछ हद तक कम हो गई है। It has the potential for use in probing dark matter. तो जो डार्क मैटर है यूनिवर्स में, उसको समझने में बहुत हेल्प मिलेगी, प्रिसीजन जियोडेसी और दूसरी जो एप्लीकेशंस हैं। Atomic clocks grew in accuracy and became so dependable that in 1967 एक सेकेंड की डेफिनेशन जो थी उसको रिवाइज किया गया। धीरे धीरे हम लोग जो हैं वो एटॉमिक क्लॉक्स पे डिपेंड हो रहे जा रहे हैं, होते जा रहे हैं और हो भी गए हैं आज के टाइम पे, क्योंकि वो इतनी ज़्यादा प्रिसीजन है, इतना ज़्यादा उनको सही टाइम बताती है कि एक सेकेंड की जो डेफिनेशन है उसको चेंज भी किया गया 1967 में, और ये कहा गया कि इतने नंबर ऑफ ऑसिलेशन, यानी ऑसिलेशन का मतलब होता है कि एक जगह से दूसरी जगह आना, फिर वापस यहाँ पे आना, फिर यहाँ जाना और फिर वापस ऐसे आना, मतलब ऐसे जा रहे हैं आप और फिर ऐसे आ रहे हैं, फिर ऐसे जा रहे हैं और फिर ऐसे आ रहे हैं, तो इसको ऑसिलेशन कहा जाता है। अगर ये हम इतने जितने भी लिखे हुए हैं 919 करोड़ जितने भी हैं, ये आप पढ़ सकते हैं इसको कि इतने ऑसिलेशंस अगर सीजियम का एटम इतने ऑसिलेशन अगर वो एक सेकंड में कर रहा है, यानी जितने समय में कर रहा है, वो अपना में एक सेकंड है। At the start of the twenty first century caesium clocks that were available were so accurate that they would gain और lose a second only once in about twenty million years. तो ये बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ है कि 21वीं शताब्दी की जब शुरुआत हुई, ट्वेंटी फर्स्ट सेंचुरी की जब स्टार्ट हुआ टू थाउजेंड, टू थाउजेंड वन में, तो ये कहा जा रहा था कि ये जो सीजियम क्लॉक्स हैं, एटॉमिक क्लॉक्स, इतनी ज़्यादा एक्यूरेट हैं कि ये सिर्फ एक सेकेंड या तो गेन कर सकती है, यानी इन घड़ियों में एक सेकंड का एरर आ सकता है। अब वो एक सेकंड का एरर या तो गेन हो सकता है एक सेकंड, या वो एक सेकंड लूज़ कर सकती हैं, वो भी कितने टाइम में, 20 मिलियन सालों में। 10 मिलियन साल का मतलब हुआ 1 करोड़ साल और 20 मिलियन सालों का मतलब हुआ 2 करोड़ साल, कि 2 करोड़ सालों में जाके उस घड़ी के अंदर एक सेकंड का एरर आ सकता है। At present even this record has been broken. और अब जो रिकॉर्ड आ रहे हैं, अब जो नई घड़ियाँ बनी हैं, रिसर्च की गई है, उसने ये रिकॉर्ड भी तोड़ दिए हैं। अब जो घड़ी है वो इतनी ज़्यादा प्रिसाइज है कि वो एक सेकंड जो खोएगी या गेन करेगी एक्स्ट्रा, वो 15 बिलियन साल में करेगी। अब आप सोच सकते हैं खुद कि हमारा जो यूनिवर्स है उसको हम कहते हैं कि वो 13.8 बिलियन ईयर्स है। To give some perspective which is more than the age of the universe. Universe की एज से भी ज़्यादा है, क्योंकि अब तक यूनिवर्स की एज 13.8 बिलियन ईयर्स मानी गई है। द मोर म्यूंडेन यूजेस, अब और कहाँ इनको यूज़ कर सकते हैं, जीपीएस को एक्यूरेट करने में, मार्स पे अगर हमें कुछ रिसर्च करनी है उस पर करने के लिए, तो इन सब चीज़ के लिए हम इसका इस्तेमाल कर सकते हैं। क्वांटम फिजिक्स की अगर बात करें तो एंटेंगलमेंट एक वियर्ड फिनोमिना है जिसको spooky action at a distance कहा गया था एल्बर्ट आइंस्टाइन के द्वारा। बस इतना आपको पता होना चाहिए कि क्वांटम फिजिक्स में एंटेंगलमेंट, जो चीज़ें उलझी हुई होती थी, उसको एल्बर्ट आइंस्टाइन ने स्पूकी एक्शन एट अ डिस्टेंस कहा था। तो अब ये चीज़ आपको पता होनी चाहिए, बस ये एग्जाम में पूछा जा सकता है। रिसर्चर्स यूज स्ट्रॉन्शियम एटम्स, जैसे कि वहाँ पे सीजियम एटम की बात की गई कि सीजियम एक मेटल है उसको इस्तेमाल किया गया, अब स्ट्रॉन्शियम को इस्तेमाल कर रहे हैं for the ease in generating remote entanglement. They plan to try this with better clocks जैसे कि कैल्शियम। कुछ Prelims के लिए फैक्ट्स आते हैं तो देखते हैं कि पेरियार ईवी रामास्वामी नायकर की जो बर्थ एनिवर्सरी है वो 17 सितंबर को मनाई जाती है और उस दिन उसको सोलह, अ, सोशल जस्टिस डे के रूप में भी मनाया जाता है। Small trials are sparking fresh enthusiasm for induced pluripotent stem cell research. अब देखिए ये जो प्लूरीपोटेंट स्टेम सेल रिसर्च है ये बहुत इंपॉर्टेंट है, आप कमेंट सेक्शन में कमेंट करके बताएंगे कि क्या होता है। बहुत ही इंपॉर्टेंट है स्टेम सेल रिसर्च 2019-2020 के टाइम पे भी बहुत ज़्यादा चला और इसके ऊपर भी, अ, क्वेश्चन पूछा गया UPSC में। IPS cells are adult cells that have been coaxed into an embryonic like state and can develop into any cell type. यानी कि किस तरह से है कि एम्ब्रायोनिक में है, एम्ब्रायो जैसे ह्यूमन बॉडी में जो एम्ब्रायो होता है जिससे आगे बेबी डेवलप होता है, तो ये एक अपने एम्ब्रायोनिक स्टेज में है जिससे आप कोई भी सेल बना सकते हैं। Studies involve repairing the cornea. अब इससे क्या हुआ है कि, अ, कॉर्निया यानी कि जो आंखों में कॉर्निया होता है उसको सही कर दिया गया, हार्ट डिजीज़ अगर दिल की कोई बीमारी उसको सही कर दिया गया, कोई चीज़ जो डीजनरेशन है वो उसको सही कर दिया गया, या पार्किंसन डिजीज़ है उसको भी सही कर दिया गया है। कुछ क्वेश्चन आते हैं कि चीफ मिनिस्टर ब्रेकफास्ट स्कीम को लॉन्च किया गया था तमिलनाडु में, वहाँ के चीफ मिनिस्टर एम के स्टालिन के द्वारा 15 सितंबर को। तमिलनाडु हमेशा से पायनियर रहा है मिड डे मील स्कीम के लिए, क्योंकि तमिलनाडु में ही हमेशा इनिशिएटिव्स लिए गए हैं खाने के प्रति बच्चों के लिए। Arguably among the best government interventions which links food and nutrition to education and development, जिसमें खाने को और पोषण को एजुकेशन यानी कि पढ़ाई और विकास के साथ जोड़ा गया है। तो ये बहुत एक अच्छा इनिशिएटिव है जो दुनिया में बहुत ज़्यादा यूनिक है, क्योंकि ऐसे किसी और कंट्रीज़ ने इसको फॉलो नहीं किया, बाद में कर लिया हो तो अलग बात है, लेकिन शुरू में ये चीज़ें भारत में ही इम्प्लीमेंट हुई। 17 नवंबर 1920 को चेन्नई कॉरपोरेशन काउंसिल ने अप्रूव किया एक proposal to provide tiffin to the students की टिफ़िन प्रोवाइड करने की बात की गई कि सब्सिडाइज कॉस्ट पे टिफ़िन दी जाएगी। इसको एक्सपेंड किया गया चार स्कूल्स में, लेकिन पाँच साल बाद इसको डिसकंटिन्यू कर दिया गया। तो कौन पर्सन थे जिन्होंने इसको स्टार्ट किया था? वो थे त्यागराजा चेट्टी, और उस टाइम पे वो कॉरपोरेशन के मद्रास के यानी कि चेन्नई कॉरपोरेशन के उस टाइम पे वो प्रेसिडेंट हुआ करते थे। तो चीफ मिनिस्टर कौन है तमिलनाडु के जिनके नाम पे मिड डे मील स्कीम रखी गई है? तो वो है एम जी रामचंद्रन। फिर आता है एक ह्यूमन राइट्स बॉडी है जिसको जयप्रकाश नारायण ने फाउंड किया था, argued in the Supreme Court about the right to food. तो इसने राइट टू फूड के बारे में बात की, सुप्रीम कोर्ट में आर्ग्यूमेंट दिया। This case was decided in 2001 and mid day meals were mandated to be provided by every state and UT which body. तो विच बॉडी वाज दिस? अब एक बॉडी है पीयूसीएल, बहुत इंपॉर्टेंट बॉडी है पीयूसीएल, यानी कि People's Union for Civil Liberties. तो इसको जेपी नारायण ने, जयप्रकाश नारायण ने फाउंड किया था और 2001 में इसने राइट टू फूड के लिए आर्टिकल 21 के तहत राइट टू फूड के लिए केस लड़ा सुप्रीम कोर्ट में, और उसके बाद से सुप्रीम कोर्ट ने जजमेंट दी जिसकी वजह से ये कहा गया कि सभी राज्य और सभी केंद्र शासित प्रदेश अपने यहाँ पे मिड डे मील जैसी स्कीम को लागू करेंगे। Recently mid day meal scheme, अब आप ये समझ सकते हैं कि mid day meal scheme Supreme Court की गाइडलाइंस के बाद आई थी। सरकार अपने आप में इतनी सजग नहीं थी उस टाइम पर भी, 2001 2002 की बात कर रहे हैं, उस टाइम पर भी सरकार इतनी सजग नहीं थी कि वो अपने आप से ही एक्शन ले सके। जुडिशरी को ही इंटरवीन करना पड़ा कि जुडिशरी के आने के बाद इसको लाया गया। Recently mid day meal scheme जो प्रोवाइड करता है one hot cooked meal to students of class one to eight in government और गवर्नमेंट एडेड स्कूल्स में, उसको प्री प्राइमरी स्कूल्स तक भी पहुंचा दिया गया है। इसका क्या रीनेम, इसको क्या रखा गया है और इस स्कीम को क्या कहा जाता है? तो इसको कहा जाता है पीएम पोषण शक्ति नरीमन स्कीम। तो हाउ मच न्यूट्रिशन कैलोरीज कहा गया है कि प्राइमरी और अपर प्राइमरी के बच्चों को दिया जाएगा। तो प्राइमरी के बच्चों को दिया जाएगा साढ़े चार सौ कैलोरी और अपर प्राइमरी के बच्चों को कहा जाएगा सात सौ कैलोरी। तो चलिए इसी के साथ ये करंट अफेयर्स कंप्लीट होते हैं गाइस। इसमें कोई भी डाउट आता है, कोई भी आपका फीडबैक है, सेशन है, तो आप कमेंट सेक्शन में कमेंट जरूर कीजिएगा। बाकी मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। So thank you and bye bye.